ओम गण गणपते नमः। नमस्कार। हमारे मन में हमेशा ये ख्याल आता है कि हमारी जो इच्छाएँ हैं, हमारी जो दिक्कतें हैं, हमारी जो परेशानियाँ हैं, इन सब का कैसे समाधान हो, कैसे इच्छाएँ पूरी हो, समस्याओं का समाधान, तकलीफ़ का समाधान, कोई बिछड़ गया है वो कैसे हमको मिल जाए, या नौकरी नहीं मिल रही है, पढ़ाई में अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, कई तरह की कोई दिक्कतें परेशानियाँ, तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है गणेश चतुर्थी का। गणेश भगवान हमारे घर में, परिवार में विराजने के लिए आ रहे हैं। हमारे मोहल्लों में, गलियों में, हमारे दुकानों में, हमारे व्यवसायों में, हर जगह गणेश चतुर्थी का ऐसा ही त्यौहार है कि गणेश भगवान को हम कहीं भी प्यार से विराजमान करके उनकी सेवा कर सकते हैं, उनकी आराधना कर सकते हैं और मनचाहा फल पा सकते हैं। बस कुछ चीज़ों का पालन करिए, देखिए आपकी इच्छा कैसी पूरी होती है। वो इच्छाएँ आपकी जिस भी तरह की हों, बस आपका मन साफ होना चाहिए। तो आज हम आपको बताते हैं कि वो चीज़ें क्या हैं जिससे आपको गणेश भगवान को विघ्न हर्ता को प्रसन्न करके अपनी इच्छा पूर्ति कर सकते हैं। साथियों, 11 दिन की भगवान की आराधना होती है। 11 दिन आपको हम जो बता रहे हैं वो आपको रोज़ उसका पालन करना है, क्योंकि लगातार कोई चीज़ करते हैं तभी उसका असर होता है। आपने सोचा कि आज ही मैंने बैंक से लोन लिया हुआ है और वो मैंने चुकाया नहीं और एक दिन में चुक जाए, ऐसा नहीं होता है। उसको भी समय लगता है। पेड़ लगा है उसको फल आने में समय लगता है। कोई आपने एग्ज़ाम दिया तो उसका रिजल्ट आने में फल लगता है, समय लगता है। तो उसी तरह से आपको 11 दिन भगवान की आराधना करनी है। गणेश चतुर्थी के पहले दिन से ही आपको प्रातः जल्दी उठना है। और आप जल्दी कब उठोगे? जब आप रात को जल्दी सोओगे। प्रातः जल्दी उठ के अपने बेड पे ही आप पाँच मिनट के लिए बैठ जाइए, अपने हाथों को क्रॉस कर लीजिए, आंखों को बंद कर लीजिए, आलती पालती मार के सुखासन में बैठ जाइए। आप अगर आपको लगता है कि किसी टेक का सहारा लेना है तो आप किसी दीवार का, पलंग का सहारा ले सकते हैं और अपनी सांसों को आते जाते हुए, जैसे आपकी सांस अंदर गणेश भगवान को याद करिए, सांस बाहर गणेश भगवान को याद करिए। या अगर आपको गणेश भगवान का ओम गण गणपतये नमः या फिर गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः, जिस भी तरह से आप गणेश भगवान को याद करते हुए पाँच मिनट का आप गणेश MEDITATION करिए। भगवान गणेश को याद करिए, जैसे आपकी सांस अंदर भगवान का नाम अंदर, जैसे सांस बाहर भगवान का नाम बाहर। पूरा ध्यान आप उस पाँच मिनट में, अगर आपके पास ज़्यादा समय है या फिर कम समय भी है, जैसे भी आपको समय सूट होता है उतना ज़्यादा समय या फिर नहीं करने से अच्छा है कम समय, आप वो समय गणेश भगवान के नाम से MEDITATION करिए। उसके बाद अपने हाथों को रगड़ लीजिए और उसे अपने आँखों पे, चेहरे पे स्पर्श करवाइए। उसके बाद आपकी जो नित्य क्रियाएं वो आप करके, आप नहा के करके आपको अब आपके मंदिर में या घर में मंदिर हो या कहीं आप जाते हो तो वहाँ जाके आपको भगवान गणेश की आराधना करनी है। ज़्यादा समय न कर पाए तो कम से कम पाँच मिनट या दस मिनट के लिए किसी मंदिर में या अपने घर के जो आपका मंदिर हो वहाँ, या अगर आपके घर के आसपास जहाँ पे आपको दिक्कत आने जाने में नहीं हो रही हो क्योंकि बारिश का समय भी होता है, तो वहाँ पे आप भगवान की आराधना करने के लिए दस मिनट का समय निकाल के जाइए। ये जो भी हम आपको कार्य बता रहे हैं, ये आपको ग्यारह दिन लगातार करने हैं। अगर आप घर में बैठ के पूजा कर रहे हैं तो अपने सामने एक जल की लोटी रख लीजिए, कटोरी रख लीजिए, गिलास रख लीजिए, उसमें जल डालिए, तुलसी के पत्ते अगर आपके पास हो तो वो डाल दीजिए, थोड़ी सी शक्कर डाल दीजिए। और जब आप पूजा अर्चना करते हैं तो उसका पूरा जो फल होता है वो पानी जो है वो अमृत में बदल जाता है। अगर आप रोज़ पूजा अर्चना नहीं करते हैं, आपको पता नहीं कि कैसे पूजा की जाए, तो आप श्रीमद् भगवत गीता का पाठ करना चालू कीजिए। हनुमान चालीसा, शिव चालीसा, दुर्गा चालीसा, जो भी आपको सूट करता है, अच्छा लगता है, मज़ा आता है, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। देखिए भगवान सब एक ही हैं, हमको जो अच्छा लगता है हमने उस तरीके से भगवान ने याद किया, भगवान हमारी भावनाओं को देखता है और हमारे करीब आ जाता है। तो आपको नहा के करके मंदिर में जाना है। अगर आप मंदिर जा रहे हैं तो आप अपने हाथ में कुछ रोटी अगर रात की बची हुई है या ब्रेड है या फिर आटा और आपने थोड़ा सा शक्कर मिला के एक ज़रा सा दो चार चम्मच आटा, दो चार चम्मच शक्कर मिला के आपने ले लिया। रास्ते में अगर आपको दिखती है कहीं चींटियाँ या किसी कोई पेड़ है वहाँ डाल दिया। रोटी आपने जो बची हुई या फिर ताज़ी या ब्रेड या जो भी आप लेके जाते हैं तो आपने गाय को खिला दी। और कोई ज़रूरतमंद हुआ तो उसे पैसे की मदद ना करके उसे कुछ खाना खिला दिया, उसे चाय पिला दी, उसकी मलहम पट्टी करवा दी, उसके बाल कटवा दिए या फिर उसे कहीं सही जगह पहुंचवा दिया। इस तरह की मदद करेंगे तो उसकी असल में ज़्यादा मदद होगी। तो आप मंदिर पहुंच गए, मंदिर में आपको वापस से पाँच मिनट का MEDITATION करना है जैसा हमने आपको शुरू से बताया, और वहाँ पे छोटा सा एक दीप प्रज्वलित करिए और आपकी जो भी इच्छा है उसे मन में हमेशा दोहराते रहिए। जब आप MEDITATION करते हैं सुबह उठ के या फिर आप मंदिर जाते हैं, इसके बाद आप फ्री हैं, आपको जो भी अपना काम करना है ऑफिस का, घर का, व्यापार का, वो आप करते रहिए। इसके बाद आपको दिन को पाँच मिनट और निकालने हैं। अगर आप काम करते हैं तो आपका लंच ब्रेक ज़रूर होता होगा। अगर आप कहीं कुछ ऐसी जगह जाते हैं तो वहाँ भी खाने के लिए समय आपको कम से कम एक से आधा घंटा या डेढ़ घंटा मिलता ज़रूर होगा। खाना वाना खा के जैसे भी फ्री होके दिन को आपको फिर से पाँच मिनट MEDITATION करना है। कभी भी ये मत सोचिए कि कोई देख रहा है, कर रहा है, क्या सोच रहा है, क्या कर रहा है। देखिए आपको अपने अपने परमात्मा के करीब जाना है। कोई देख रहा है, कर रहा है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आपको फिर भी ओड लगता है तो आप आराम से कुर्सी पे बैठ के भी MEDITATION कर सकते हैं। कुर्सी पे बैठ जाइए, अपने पैरों को क्रॉस कर लीजिए, हाथों को क्रॉस कर लीजिए, आंखें बंद कर लीजिए। और जैसे हमने आपको बताया कि सुबह आपने MEDITATION किया, वैसे पाँच मिनट सात मिनट जो भी आप जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आपको असर होगा। और उतना ज़्यादा, जैसे हमने एक एक बूंद डाली और उसके बाद हमने एक एक गिलास डाला, तो जितना ज़्यादा आप करेंगे, इन ग्यारह दिनों का भरपूर फ़ायदा उठाइए, तो उतना ज़्यादा आपको जल्दी आपकी इच्छा पूर्ति में और उससे ज़्यादा आपको मन हल्का होगा, मन में शांति होगी। आपका जो गुस्सा आना होता है, आपका चिड़चिड़ापन होता है, आपको जो पीड़ा हो रही है उससे आपको राहत मिलेगी। ये हो गए पूरे दिन के पंद्रह मिनट। अब आपको शाम को पाँच मिनट फिर से यही चीज़ करनी है। पर उसके साथ आपको फिर से अपने मंदिर में या किसी एक मंदिर में फिक्स जगह पे आपको जाके दिया प्रज्वलित करना है। अगर दिया नहीं मिल पाता है तो आप वैसे भी जाके वहाँ पे बैठ के करके पाँच मिनट MEDITATION कर सकते हैं। और जब आप मंदिर जाते हैं या किसी जाते हैं, इन ग्यारह दिनों में आप अपनी क्षमता अनुसार जो भी दान कर सकते हो, अपने हाथ से बनाया हुआ या बाज़ार से ख़रीदा हुआ खाना हो, चींटियों के लिए आटा हो, गाय माता के लिए रोटी हो, किसी को आपने अपना ज्ञान दे दिया जो आपको हुनर है वो किसी बच्चों को सिखा दिया, या कहीं किसी दरबार में जाके आपने श्रम दान दे दिया, तो आपको जो है उसका फल बहुत अच्छा मिलेगा। तो शाम को आपको फिर या तो घर पे या फिर मंदिर पे या किसी मंदिर में अगर आपको आरती सुनने का मौका मिल जाए तो फिर तो क्या कहने हैं। अब इसके बाद आपको ये शाम को जो आपके काम है, आपको आराम करना है, टीवी देखना है, जो भी करना है, उसके बाद आपको गणेश भगवान की आराधना करना नहीं भूलना है। आपने घर में गणेश भगवान विराजमान कराए हैं। कई बार हम लोग गणेश भगवान जी की मूर्ति लेके आ जाते हैं और उनको रख देते हैं, पर उनकी पूजा अर्चना नहीं करते हैं। आपको दिन में घर में जब भी आपने या अपने शॉप में या कहीं भी गणेश भगवान को विराजमान किया है, दिन में दो से तीन बार या चार बार आपको गणेश भगवान के सामने जाके हाथ जोड़ के उनकी प्रार्थना करनी चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए। उनको कोई मक्खियाँ तो नहीं आ रही हैं, कोई उनके कचरा तो नहीं आ रहा है, कोई गंदगी तो नहीं आ रही। उनके लिए अच्छे अच्छे भोग अपनी क्षमता अनुसार, भले एक लड्डू, आधा लड्डू, कड़ा प्रसाद, चना चुरंजी या कोई भी आपने कोई चीज़, या अगर आपको वो भी नहीं है तो आपने थोड़े से पानी में शक्कर मिला के करके दिन में दो बार कम से कम भगवान की आपको इन ग्यारह दिनों में पूजा अर्चना करनी है, आरती करनी है और उस आरती के बाद अपनी इच्छा भगवान के सामने जाहिर करनी है। हमने आपको जो पूरी विधि बता रहे हैं, ये 24 घंटे में से केवल आपको 24 मिनट कुछ भी नहीं होते हैं, ये आपको अपने गणेश भगवान के लिए देते हैं। जब आप अपने भगवान को 24 मिनट देते हैं तो आपके 24 घंटे को बहुत अच्छा बना देंगे। रात को सोते समय आपको फिर से वही पाँच मिनट का MEDITATION करना है, उससे आपकी नींद अच्छी आएगी। और हमने आपको बताया कि आपको एक ग्यारह दिन सुबह जल्दी उठना है, तो सुबह जल्दी उठना है तो आपको रात को जल्दी सोना होगा। इन ग्यारह दिनों में आप वैसे भी देखिए मांस का उपयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए, अगर आप करते हैं छूट जाएगा। तो आपको इन ग्यारह दिनों में किसी भी तरह का मांस का, किसी भी तरह की मदिरा का, गुटखे का, तंबाकू का, सिगरेट का उपयोग बिल्कुल बंद कर दीजिए। उन पैसों से किसी गरीब की मदद करिए, भगवान जल्दी खुश होंगे। और कभी भी आपको मदद करनी हो तो कैसे बिना पैसों की मदद की जाए, हमने वीडियो कई बार डाली हुई है, आपको इसमें लिंक डाल देंगे। तो आप अपने हाथों से कुछ किसी को खरीद के खिला के, शिक्षा दे के, दवाइयाँ दे के, उसको बाल कटवा के, उसका मेडिकल चेकअप करवा के, किसी को शिक्षा दिलवा के इस तरह से मदद करेंगे, उसका असर ज़्यादा होगा। तो ये हमने आपके पूरे दिन का रूटीन आपको बता दिया कि किस तरह से आपको सुबह से लेकर रात तक आपको भगवान की आराधना करनी है। चार बार आपको MEDITATION करना है, पाँच मिनट मिनट का, कोई बड़ी बात नहीं है। और आपको भगवान गणेश ने आपने स्थापना करी है तो उनकी दिन में दो बार कम से कम आपको आरती करनी है, और अगर पॉसिबल हो पाए तो चार बार उनके सामने खड़े होकर हाथ जोड़ के अपनी जो इच्छा है वो दोहराएं। पर कम से कम दो बार आपको केवल दो दो तीन तीन मिनट लगेंगे। भगवान की आरती, गणेश जी की आरती बहुत छोटी सी आरती होती है, आरती बना के घुमाई, भगवान की आरती करिए।
आप घर में सुबह सुबह जब आपसे निकल रहे हैं ऑफिस के लिए, शाम को जब घर पे आते हैं और पूरा परिवार अगर मिलके अगर आप भगवान की आराधना प्रार्थना करते हैं तो उसका मज़ा ही कुछ और है। और भगवान को भोग जरूर लगाइए, कुछ भी लगाइए। अगर आपके पास नहीं है तो आप पानी में तुलसी पत्ते डाल के और थोड़ी शक्कर डाल के भगवान को भोग लगाइए। उस भोग का पूरे परिवार को दीजिए। आपके घर में कोई काम करता है, आस पड़ोस में हो, अगर आपके घर में कोई जानवर भी है होता है, आपने पाल के रखा है, उसको भी दीजिए ताकि उसका भी उद्धार हो जाए। और दोस्तों, इन 11 दिनों में कुछ बातों का ध्यान रखिए कि आपको मन में सच्चाई रखनी है, बेईमानी नहीं रखनी है, किसी को धोखा नहीं, किसी को पीड़ा नहीं देना है, किसी को परेशान नहीं करना है। हाँ, अगर अनजाने में बिना आपको जान पहचान के या किसी तरह से अनजाने में कोई चीज़ हो जाती है तो उसका बात अलग है, पर आपको चाहते हुए जानबूझ के किसी को धोखा, किसी को परेशान देना, किसी को पीड़ा करना, किसी को छलना और किसी के साथ गलत व्यवहार करना, गुस्सा करना, ईर्ष्या करना, ये आपको 11 दिन बिल्कुल अवॉइड करना है। आप देखिए, ये चीज़ों का पालन करके हमने जो आपको 11 मिनट के अंदर जो वीडियो बताया, इन 11 दिनों में आप पालन करिए, आपकी इच्छाएं पूरी होंगी। आपका मन का जो मेल है, आपके अंदर जो गंदगी भरी हुई है, आपको सुनने में बड़े कठोर लगता होगा, क्योंकि हमने अगर कोई चीज़ गलत नहीं करी, हमने अगर गलत कर्म नहीं किए तो हमारे साथ कभी भी गलत नहीं हो सकता। इस जन्म में ना सही, पिछले जन्म में हमने कोई ना कोई गलत कर्म किए हैं जिसकी वजह से हमें पीड़ा, परेशानी, दर्द आ रहा है और वो हट सकता है। जब आपके बुरे कर्म बढ़ जाते हैं तब आपको परेशानी आती है, जब आपके अच्छे कर्म बढ़ जाएंगे तब आपकी सारी परेशानियों का अंत होगा। तो ये 11 मिनट की वीडियो आप सुनिए और जो दूसरों को भी सुनाइए। जब हम सोचते हैं कि किसी और का भला हो तो हमारा भला ज़रूर होता है। तो इस वीडियो को शेयर करिए ताकि जन जन तक पहुँचे और जिसकी परेशानी है वो परेशानी दूर हो और उस परेशानी का जो दूर होने का फल होगा वो आपको मिलेगा। तो गणेश भगवान आपकी इच्छाएं पूरी करें, आपकी परेशानी दूर करें, यही हम ईश्वर से, गणेश भगवान से प्रार्थना करते हैं। ओम गण गणपते नमः।